जड़ा यहाँ पे आप लोग सोचिएगा एक टेंथ पास कैंडीडेट को अगर कोई कमपनी यहाँ पे टोटल सेल ली 20,000 रुपे इन हैर देती है बात को पहले ध्यान से सुनिएगा जॉब्स की 110 परसेंट गरेंटी और वीडियो में मैं लेता हूँ लेकिन यहाँ पे प्रापरली कुछ लोगों को थोड़ा बहुत प्रापलम भी है उसके बारे में भी इस वीडियो में हम प्रापर इन्फरमेशन सेयर करने वाले हैं जस्ट बीकॉज इन्फरमेशन आप लोग अच्छे से समझ लीजेगा बिकॉज बात में इस चीजों को समझाना थोड़ा सा डिफिकल्टीज होता है बट हम वीडियो के माध्यम से जो भी इन्फरमेशन आपके साथ में शेर करते हैं वो 100% रियल और ऑथेंटिक जैन्वीन इन्फरमेशन होता है क्योंकि आप लोग को पता है चाहे आप इन्डिया के किसी भी इस्टेट के किसी भी डिस्टिक के किसी भी विलेश से हमारी वीडियो को वाच करते हो यहाँ पे बिल्कुल फ्री में जॉब मिलता है उसका कोई भी रजिस्टरेसन चार्ड या फिर फीस नहीं होता इसके लिए आप लोग को भी बिल्कुल निश्चीनत रहना है तो देखिए मेरे पास में जो अभी रिक्वार्मेंट है यह आप लोग को पता है यह रिक्वार्मेंट अभी चल ला है बहुत ही अच्छा खासा वेकेंशी है एक टेंथ पास को अगर इतना अच्छा खासा उपर्चुनिटीज मिलता है इतना अच्छा खासा सेल्डी पैकेज मिलता है तो लोग इंटरस्ट होते हैं लेकिन हा एक फ्रेसर्स कैंडिडेट के लिए यह सारी चीज़े परसेंट होती है वो कैसे होती है उसके बारे में भी हम आपके साथ में आप बैसनी सी बात है शेयर करेंगे अच्छे से समझ लीजिए उसके बात में आप लोग नेक्स प्रोसेस को फोलो कीजिएगा देखिए काल करने का समय जो है सुबह 10 बजे से सामके 6 बजे तक है बहुत टेली कॉलर्स होता है या फिर कोई भी रेक्रूटर होता है जस्ट समझ लीजे थोड़ा सा जैसे टेली कॉलर हुआ या फिर रेक्रूटर हुआ उसका भी काम करने का एक लिमिटेशन होता है कि हम इस टाइम से ले करके इस टाइम करेंगे और उसके बाद में काम नहीं करें एक fixable time होता है वो लोगों का तो यहाँ पे देखिए call करने का समय जो है सुबह 10 बज़े से लेकर के साम के 6 बज़े तक है calling time morning 10 a.m. to evening 6 p.m. right now calling number जो है यहाँ पे मैंने mention already कर दिया है पहला जो उपर में number रहेगा अभी सेकसर का calling number second thing अभी सेकसर का WhatsApp number और तीसरा हमारी teammate का telecaller है HR recruiter जो भी समझ सकते हो उनका भी number only for उनको WhatsApp करना है मैंने पहले ही इस चीज़ों को बोला था कि joining का 110% guarantee है वेल इसके लिए आप लोग बिल्कुल निस्चिन रहेगा तो यहाँ पे देखिए आप लोग को बता दूँ यह जो company है इसमें अभी 150 male candidate का requirement है दरसल female candidate का यहाँ पे नहीं लिया जाएगा because female batch में चाहिए होता है single female call करती है और कहती है कि सर मेरा joining procedure complete करवा दीजे so very very difficulties होता है यह सारी चीज़े क्योंकि एक female के लिए ना तो उसको room का management हो पाएगा ना ही accommodation का management हो पाएगा और बहुत जादा difficulties होता है तो यहाँ पे थोड़ा ध्यान से समझ लिजे company name है ZBM Auto Limited Company है जै भारत मारूती Limited Company है इस company में जो काम होता है वो automobile के parts बनते automobile के parts बनते right now इतना भी आसान काम नहीं होता काम बहुत ही जादा difficult होता है मैं पहले इस बातों को इसलिए बोलता हूँ क्योंकि जो मेहनत करने वाले होंगे न वही company में आके काम करेंगे ऐसे नहीं कि हाँ भाई सपना देख लिए कि इतना salary मिलेगा इतना package मिलेगा उसके बाद में वहाँ पे जाने के बाद बोले काम सर बहुत हाड है हमसे नहीं होगा ऐसा नहीं यहां से ये mind setup positive होने के साथ सरीर आपका मजबूत होना चाहिए ना काम करने के लिए अब कुछ लोग यहाँ पे यह पूछेंगे कि वजन कितना उठाना परेगा भाई यहां पर वजन उठाने वाला काम नहीं है बहुत maximum होगा तो 15 kg इधर से उधर move करना होगा लेकिन automobile के parts बनते हैं तो उसमें robotic काम होता है robotic काम होता है तो robotic काम में थोड़ा सा आपको starting periods में difficulties लग सकते यहीं होता है जैसे कि अभी नए candidate जो भी गया है उसमें से 55% phrases candidate है जिनको problem हो रहा है क्योंको वो पहली बार काम करने गया है किसी company में और वो भी 12 गंटे का काम तो 12 गंटे का काम वो पहली दफ़ा किसी company में करने गया है तो उसको difficult definitely से लगेगा because वो पहली बार गया है ना काम करने और जो experience है वो अल्लेडी बोला है कि ठीक है हम कर लेंगे हमको बहुत काम का experience है तो वो करता है यहाँ पे देखिए positions जो है associate trainee का है मतलब इसमें जो काम रहेगा वर्क आटो मॉइल पार्ट्स manufacturing company है इसमें price machine operator का है quality का है production का है packing का है store का है यह सारा काम आपको करना होगा यह role and responsibility है दरसल इसमें बता दू तो इसमें robotic काम होता है तो इसमें बहुत सारे different of type के काम हो सकते देखो 8 गंटे का काम थोड़ा सा आसान होता है लेकिन 12th hours का काम जो होता है थोड़ा सा difficult जरूर होता है इसमें 12 गंटे का काम है महीने में 26 दिन काम करना लेकिन 12 गंटे 12 गंटे काम फ्रेशर्स candidate के लिए मैं खुल के बोलता हूँ यह possible ज़्यादा तर नहीं होता वो छोड़ के भागेगा definitely जो कंपनी छोड़ के भागेगा क्योंकि वो फ्रेशर्स है उनको मैं पहले ही इस चीज़ों को बता देना चाहता हूँ कि आप कहीं पे 8 गंटे का काम कीजिये पहले 8 गंटे में आप success होने लगेगा तो 10 गंटे का duty पकरियेगा क्योंकि यहां पे फ्रेशर्स को बहुत ही जादा difficult होता है लोग कहते हैं और बोलते रहते हैं तो हम इसको clear कर दिये तो इसमें देखिए department में फ्रेशर्स भी चलेगा बट फ्रेशर्स वो होगा जो मेहनती होगा जो already काम करने के लिए positive thinking के साथ साथ उसका सारी रिक जो है body जो है वो मजबूत होना चाहिए साम करने के परती उसका positive दिखना चाहिए साथी सरीर भी मजबूत होना चाहिए तो यहां पे देखिए qualification 10th 12th iti सब कोई चलेंगे अगर कोई ग्रूप में पांच लोग साथ में है उसमें एक पढ़ा लिखा नहीं है उसको भी लिया जाएगा एज 18 से 40 साल है minimum 18 है maximum 40 years है उम्र सीमा जो उपर में बताया गया है वो आपके अंदर में ओना चाहिए address जो है सबसे पहले अगर कोई बिहार जारखन उत्तर पर देश से आएगा तो एहमदाबाद गुजरात का टिकेट करेगा right now एहमदाबाद से उसको आना है सानन्द सानन से वितलापूर कंपनी है लेकिन सानन के आसपास में रूम मिल जाता है वेल डिफिकल्ट नहीं है तो आसपास में ही आपको रूम मिल जाएगा अब रूम कंपनी साइट से रहता है जो हम आपको आगे बताएंगे salary 20,000 रुपे in hand मिलेगा 12 गंटे और 26 दिन का facilities में है चाय, snacks और एक टाइम का खाना चाय के साथ snacks मिलेगा और एक टाइम का खाना मिलेगा transportation मिलेगा जिसका सारह 600 रुपे salary से कटेगा आपका महीने का जिसमें include है एक टाइम का खाना चाय, snacks और transportation ये टोटल मिलाकर के round figure सारह 600 रुपे आपके salary के साथ deduction होगा ये canteen, bus और transportation ये सब का, ओके अब रुम का जो है 1000 रुपे deduction होगा salary के साथ जिसमें 1000 में sharing basis room मिलेगा 5-6 लोग रहेंगे अब room के बारे में थोड़ा सा मैं आपको clearance कर देना चाहता हूँ, देखिए room के बारे में मैंने पहले भी वीडियो में नहीं बोला हूँ कि यहाँ पर bed मिलेगा सोने के लिए, bed नहीं मिलता, personally आपको चटाई खरीदने होते हैं, mat जिसे बोलते हैं, mat खरीदने होंगे, जिसका 1500, 2500 रुपे costing होगा यह आपको खरीदना परेगा, खरीद के नीचे बिछा करके सोना परेगा, यहाँ पर bed नहीं मिलता, तो मैं साफ साफ किलियर कर देना चाहता हूँ, नहीं मिलता, क्योंकि यहाँ से जूटा दावा पेस करके, जूटा commitment करके, मैं नहीं भेजूँगा किसी को ना, तो यहाँ पे रूम मिलेगा, रूम में थोड़ा बहुत, अगर माल लिया कच्रा है, गंदगी है, तो आप 50 रुपे का जारू खरीद के खुद साफ सफाई कर दो, 500 रुपे का वाईपर खरीद के 5 लोग मिल के साफ कर दो, देखो घर में आप जिस तरीके से maintain करते हो, माल लिया घर मे आपको कंपनी रूम देती है, जिसका 1000 रुपे से कट करती है, यह बहुत ही नॉर्मल चार्जेस है, 1000 रुपे, बेंगलोर में तो 17-1700 रुपे रूम के लेते हैं, और टाइल्स वाला रूम देते हैं, लेकिन बेट नहीं देते, तो उसमें क्या कहना, तो दरसल बातों को सम समझी है, यहाँ पर मैं जो आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ, रूम के लिए अगर किलीन नहीं है, पानी मिल रहा है, सब कुछ मिल रहा है, तो 5 लोग मिलके 100 रुपे का वाइपर खड़ी दिये, 100-100 रुपे का अच्छे साफ कर लिजे, और मेंटेन करके खुद रह काम हार्ड लगता है, सारी जगह चली जाओ, इंडिया के किसी भी कोने में चले जाओ, काम हार्ड लगेगा, लेकिन उस बज़र से काम सब कंपनी में छोड़ते रहोगे, सक्सेस नहीं होगे, आप याद करो उस अपने माता जी और पिता जी को जितना आपके उपर उमीद होते हैं, जितना आपके उपर उमीद लगा होते हैं कि हाज मेरा बेटा सैसेस्फुल होगा, कल होगा, क्या जे बीम कंपनी में और भी वरकर्स काम नहीं करते हैं, सब करते हैं, लेकिन आप एक्सक्यूज करोगे तो गलत है, जे बीम कंपनी छोटा मोटा कंपनी नहीं है, वरकर के उपर चलती है वरकर के ऊपर सारी कमपनी चलती है तो और 26 दिन continue काम करोगे तो हाँ उसमें 1000 रुपे रूम का कटेगा और सारे 600 रूपी आपका केंटीन का कटेगा सारे 18,000 रूपे अप्रोक्स 12 गंट और 26 दिन का in hand टोटल इन हैंट पेमेंट आएगा जिसमें रूम का कट हो करके केंटीन का कटो करके सारी 18,000 आएगा पंदरा सो रुपे का एक टाइम खाना खुद का खाओगे ये सब खाओगे फिर भी 17,000 रुपे आप घर पे बेश सकते हो 12 घंटे 26 दिन का और आटो मबाल सेक्टर से हर साल आपका 8 से 10 परसेंट सेली इंक्रीज होता है अब इससे ज़्यादा मैं कुछ भी कमिटमेंट नहीं करूँगा जिनको आना है वो कॉंटेक्ट इन्फरमेशन डिस्क्रिप्शन में अल्लेडी दिये रखा हूँ आईए जिनको नहीं आना है जिनको हाड़ वर्क से डर लगता है रूम का किलीनिंग नहीं कर सकते खुद से अपना वहाँ पर घर होता है रूम जो मिलता है वो कमपनी प्रवाइट करती है लेकिन वो अपना घर समझ के रहोगे तो बेहतर रहेगा सो राइट नो इन्फरमेशन देना था मैंने दे दिया नेक्स प्रॉसेस को आप लोग फॉलो करोगे ना कि मैं करूंगा थैंक्यू सो मच एवरीबर्डी फोर वाचिंग इस वीडियो